हेलो दोस्तों, स्वागत है आपके मेरे channel cooking with soni's kitchen में। तो चलिए आज हम लोग बनाते हैं आलू मटर की सब्ज़ी। इसके लिए हमने आधा किलो आलू boiled करके ले लिया है। हाफ कटोरी हरा मटर है, 2 बड़े साइज़ के प्याज कट स्लाइस में कट कर लिए हैं, हरी मिर्च, लहसुन ले लिए हैं, टमाटर और अदरक, ये सबका हम लोग पेस्ट बना लेंगे। देख सकते हैं आप, पेस्ट बना चुके हैं हम। ये कुछ खड़े मसाले लिए हैं जिसको हम लोग तड़का में डालेंगे। इसके लिए हमने लिया है तेज़पत्ता, जीरा, काली मिर्च, साबुत लाल मिर्च ले लिए हैं। चलिए अब गैस को ऑन करते हैं, कढ़ाई रखते हैं। कढ़ाई हम लोग का गर्म हो चुका है। अब हम लोग इसमें डालेंगे सरसों के तेल, 2 से 3 टेबलस्पून। तेल गरम हो जाए तो जो हमने सारे खड़े मसाले लिए थे एक एक करके इसमें डाल देंगे हम लोग। देख सकते हैं दोस्तों, थोड़ा सा इसको करछी की सहायता से चला देंगे। चलिए जो हमने प्याज काट के रखे थे उसको भी इसमें डालेंगे और सुनहरा गोल्डन होने तक इसको हम लोग भून लेंगे चलाते हुए। तो चलिए इसको हम लोग भून लेते हैं। चलाते हुए इसको कंटिन्यू भून लेना है हम लोग को। देख सकते हैं दोस्तों, प्याज का जो कलर है चेंज होने लगा है। हम लोग का प्याज ऑलमोस्टली भून के तैयार हो चुका है। तो चलिए अब हम लोग ने जो टमाटर, लहसुन, मिर्ची और अदरक का जो पेस्ट बना के तैयार किए थे उसको भी इसमें डालेंगे। डालकर इसको चलाते हुए 2 मिनट के लिए हम लोग इसे भून लेंगे। देख सकते हैं दोस्तों, मिक्सी ग्राइंड में थोड़ा सा पानी डा-, धो के डाल दीजिएगा। ये हमने डाल दिया है। चलिए अब इसे चला लेते हैं। चलाकर इसको ढककर हम 2 मिनट के लिए इसे पकाएंगे मीडियम फ्लेम पर, जिससे कि इसका कच्चापन है जो निकल जाए। ये देखिए दोस्तों, 2 मिनट हो चुका है। तो चलिए इसे चला लेते हैं। तो चलिए अब हम लोग इसमें कुछ सूखे मसाले ऐड करेंगे। हाफ टेबल स्पून haldi powder, half tablespoon dhaniya powder, half tablespoon Kashmiri लाल मिर्च डालेंगे इसमें। इन सभी को भी हम लोग चला लेंगे। तो चलिए सभी मसालों को हमने भून लिया है, यानी कि चला लिए हैं। चलिए इसमें 2 से 3 मसाले और ऐड करेंगे। इसमें 1/4 टेबलस्पून काली मिर्च का पाउडर डालेंगे, 1/4 टेबलस्पून jeera powder और नमक स्वाद के अनुसार हम लोग इसमें ऐड करेंगे। चलिए इन सबको भी ऐड करके हम लोग इसको भून लेंगे अच्छी तरीके से।
मसाला को हम लोग को तब तक पकाना है जब तक कि मसाला जो है कढ़ाई ना छोड़ दे। इसे ढक ढक कर हम लोग पकाएंगे और दो से तीन मिनट के बाद इसको हम लोग चेक भी करेंगे। ये देखिए अब दो मिनट हो चुका है। मसाला हम लोग ने फिर से इसे चला देना है दो मिनट के बाद। तो चलिए इसी तरह से इसे चला लेते हैं। चलाकर फिर से ढक देंगे दो मिनट के लिए इसे। थोड़ा सा कस्तूरी मेथी ऐड करेंगे वन टेबलस्पून के आसपास। देख सकते हैं दोस्तों मसाला हम लोग का भून रहा है, यानी कि कढ़ाई छोड़ रहा है मसाला। तो चलिए दो से तीन मिनट के लिए और इसे भून लेते हैं ढककर। ये देखिए दोस्तों दो मिनट हो चुका है, मसाला हम लोग का भून चुका है। देख सकते हैं ये कढ़ाई छोड़ चुका है। तो चलिए इसे चला लेते हैं और जो हमने हरे मटर रखे थे इसको डाल लेंगे। इसको डालकर मसाला में मिलाकर ढककर इसको दो मिनट के लिए इसे भी हम लोग थोड़ा सा स्टर कर लेंगे अच्छी तरीके से। दो मिनट के लिए भुनना है दोस्तों, ज़्यादा नहीं। तो चलिए ढक देते हैं और दो मिनट के लिए इसे पकने देते हैं मसाला के साथ में। देखिए दोस्तों दो मिनट हो चुका है। चलिए अब ढक्कन को हटाते हैं और इसे चला लेते हैं। देख सकते हैं दोस्तों जो हम लोग का मटर है वो पानी हल्का सा छोड़ रहा है। तो चलिए इसको चला लेते हैं अच्छी तरीके से। इससे क्या होगा ना दोस्तों, जो हम लोग का मटर है वो जल्दी से सीजेगा, यानी कि पकेगा और इसका टेस्ट भी मसाला के साथ अच्छा आएगा। ये देखिए दोस्तों जो हमने आलू बॉईल करके रखे थे उसको हमने दो दो तीन तीन टुकड़े में कट कर लिया है। आपको जैसी इच्छा हो आप ऐसे इसको क्रश करके भी डाल सकते हैं। इसे भी आलू को डाल के मटर और मसाले के साथ इसको मिला लेंगे चलाते हुए। चलिए अब हम लोग इसमें पानी डालते हैं। आपको जैसा गाढ़ा चाहिए, पतला चाहिए, आपको जैसा ग्रेवी चाहिए वैसा रखिए। इसमें मैंने लगभग डेढ़ गिलास के आसपास पानी डाला है। चलिए इसको चला लेंगे। अब हम लोग इसमें हाफ टेबल स्पून के आसपास गरम मसाला ऐड करेंगे। मसाला ऐड करके इसको ढक देंगे। ढक कर पाँच से सात मिनट के लिए इसे हम लोग मीडियम फ्लेम पे पकाएंगे। तो चलिए इसे पकने देते हैं। ये देखिए दोस्तों पाँच मिनट हो चुका है। अब देख सकते हैं दोस्तों कितनी अच्छी तरीके से इसमें बॉईल आया है, कितने अच्छे मटर ऊपर आ चुका है, यानी कि मटर अच्छी तरीके से हम लोग का सीज चुका है। चलिए मैं आपको चेक करके बताती हूँ हाथों से। हाथों से दबाने पे ये दब जा रहा है, यानी कि मटर हम लोग का अच्छी तरह से कुक हो चुका है। तो चलिए अब हम लोग इसे चला लेते हैं। इसमें धनिया पत्ता ऐड करेंगे। हम लोग की सब्ज़ी बन के तैयार हो चुकी है। धनिया पत्ता डालेंगे, इसको मिला लेंगे हम लोग।
ये देखिए दोस्तों, अब हम लोग की जो आलू मटर की सब्ज़ी है बिल्कुल ही तैयार हो चुकी है। आप इंस्टेंट आलू मटर भी बना सकते हैं बिल्कुल इसी तरीके से। बस आलू को अगर आप लोग को बॉईल नहीं करना है तो कुकर में बनाइए। आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब।